सीरल तू सूरज में सांच पिया जी में कनक उमा शंकर को अपनी सीता और गीता दोनों ही personality दिखाते हैं सीरल तू सूरज में सांच पिया जी में उमा शंकर और कनक के बीच में टशन ड्रामा चल रहा है कनक उमा की लाइफ में वापस आ गई है लेकिन इस बार फिर वो कुछ hidden intention के साथ आई है और वो भाबो के शॉप के पेपर वापस लेना चाहती है इतना ही नहीं उमा शंकर कनक को फिर से accept कर लेता है लेकिन अब कनक उमा को अपने दो अवतार दिखाना चाहती है उमा और कनक के बीच में डील होती है कि कनक उसके परिवार को खुश रखेगी और उमा को कनक को जैसे वो है वैसे ही accept करना होगा वो उसको बदले की कोशिश नहीं करेगा कनक उमा को अपने दो अवतार दिखाती है सीता और गीता कनक सीता बनकर एक अच्छी बहु बनती है उमा के परिवार के सामने और गीता बनकर वो उमा शंकर के सामने काफी निगटिव हो जाती है उमा शंकर कनक का ये दोनों अव्टार देखकर बहुत खोश हो जाता है लेकि कनक का ये गुट बहु वाला ड्रामा को ज़ादा ही बढ़ता जा रहा है और वो उमा शंकर के इस ग्यान के बिलकुल खिलाप होती है अब क्या उमा और कनक के बीच की ये चैलेंज दूर हो पाएगी क्या वो दोनों सच में एक हो पाएंगे वैले शोर से जुड़ी सारी अपडेट्स जानने के लिए प्लीज सब सबस्ट उसके परिवार को खुश रखेगी और उमा को कनक को जैसे वो है वैसे ही accept करना होगा वो उसको बदले की कोशिश नहीं करेगा कनक उमा को अपने दो अव्तार दिखाती है सीता और गीता कनक सीता बनकर एक अच्छी बहु बनती है उमा के परिवार के सामने और गीता बनकर वो उमा शंकर के सामने काफी निगेटिव हो जाती है उमा शंकर कनक का ये दोनों अप्टार देखकर बहुत खोश हो जाता है लेकि कनक का ये गुट बहु वाला ड्रामा को जादा ही बढ़ता जा रहा है और वो उमा शंकर के इस ग्यान के बिलकुल खिलाप होती है अब क्या उमा और कनक के बीच की ये चैलेंज तूर हो पाएगी क्या वो दोनों सच में एक हो पाएंगे वेले शो से जुड़ी सारी अपडेट्स जानने के लिए प्लीज सब्सक्राइब